सो हेलो गाइस, आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप BharatPe merchant app से मनी ट्रांसफ़र कैसे कर सकते हो। मान लीजिए आप BharatPe App को यूज करते हो और आप उससे मनी ट्रांसफ़र करना चाहते हो, तो आज की इस video को आप बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, video को फुल्ली वॉच कीजिएगा, क्योंकि इस video में मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखा दूंगा कि आप जो है अपने BharatPe App से मनी ट्रांसफ़र कैसे कर सकते हो। तो आइए मैं आपको इस video में लाइव प्रूफ के साथ करके दिखा देता हूँ। सो गाइस, आप भारत पे मर्चेंट से मनी ट्रांसफर करने के लिए BharatPe App को जस्ट ओपन कर लीजिएगा। उसके बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस शो होगा। आपको एक ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा होम पेज पे ही सेंड मनी का। आप इससे जो है किसी को भी मनी ट्रांसफर कर सकते हो। आप इस पे जस्ट क्लिक कर दीजिएगा सेंड मनी वाले ऑप्शन पे। अब इस पे आप जैसे ही क्लिक करते हो यहाँ पे आपको सेंड मनी का जो ऑप्शन है वो मिल जाएगा। अब यहाँ से आप किसी के भी Bank account में बहुत ही आसानी से पैसे को ट्रांसफर कर पाओगे। इसमें आपको एक रुपया भी चार्ज नहीं लगेगा, ये बिल्कुल ही फ्री है दोस्तों, और ये हंड्रेड परसेंट सिक्योर भी है, तो इसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ से आप पैसे बहुत ही आसानी से किसी को भी ट्रांसफर कर सकते हो। अब यहाँ से आपको पैसे ट्रांसफर करने के लिए तीन ऑप्शन मिल जाते हैं। फर्स्ट आपको मिल जाता है Bank account, जहां से आप किसी के भी Bank account में पैसे ट्रांसफर कर सकते हो। सेकंड आपको मिल जाता है यूपीआई, जहां से आप किसी की UPI ID पे मनी ट्रांसफर बहुत ही आसानी से कर सकते हो। और गाइस थर्ड ऑप्शन आपको मिल जाता है मोबाइल, जहां से आप किसी की मोबाइल नंबर पे बहुत ही आसानी से पैसे को ट्रांसफर कर सकते हो। तो आइए मैं आपको इन ऑप्शंस के बारे में बता देता हूं कि आप इससे पैसे कैसे ट्रांसफर करोगे। तो पहला तो आपको मैं बता देता हूं Bank account पे, कि जिससे कि आप किसी की Bank account में पैसे ट्रांसफर कर पाओ। तो इस पे आप जस्ट क्लिक कर दीजिएगा Bank account पे। अब इस पे आप जैसे ही क्लिक करते हो यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा option enter bank account number. अब यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर डालना होगा जिसके अकाउंट में आपको पैसे ट्रांसफर करने हो, तो आप यहाँ पे नंबर डाल दीजिएगा। तो नंबर डालने के बाद नीचे आपको एक ऑप्शन और मिल जाएगा री एंटर Bank account नंबर। फिर से आप अकाउंट नंबर यहाँ पे फिल कर दीजिएगा। उसके बाद नीचे आपको आईएफएससी डालना होगा, आप इस बैंक का आईएफएससी कोड यहाँ पे डाल दीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे रिसीवर मोबाइल नंबर डालना होगा, जिसके बैंक में आप पैसे ट्रांसफर कर रहे हो उसका मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे फिल करना होगा। तो आप यहाँ पे नंबर जो है फिल कर दीजिएगा। नंबर फिल करने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा प्रोसीड का, आप इस पर जस्ट क्लिक कर देंगे। अब प्रोसीड पे आप जैसे ही क्लिक करते हो उसके बाद यहाँ पे जो है आपको अमाउंट फिल कर देना होगा, कितना अमाउंट आप ट्रांसफर करना चाह रहे हो, तो यहाँ पे आप अमाउंट फिल कर दीजिएगा। उसके बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐड ए मैसेज, जो कि ऑप्शनल है, अगर आपको फिल करना हो तो कर सकते हो, अदरवाइज इसको ब्लैंक भी छोड़ सकते हो। उसके बाद आप अमाउंट फिल करने के बाद नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है सेंड मनी का, आप इस पर जस्ट क्लिक कर देंगे। अब उस पर आप जैसे ही क्लिक करते हो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सेलेक्ट पेमेंट मेथड का। अब यहाँ से आपको पेमेंट मेथड सेलेक्ट करना है कि आप मनी कहां से डेबिट करवाना चाह रहे हो। तो यहां पे आप जो है कोई भी एक ऑप्शन जो है चूज कर लीजिएगा।
यहाँ पे आपके सारे यूपीआई के ऐप्स आ जाएंगे। आपको जहां से भी मनी डेबिट करवानी हो आप वहां से सेलेक्ट कर लीजिएगा। मान लीजिए मैं जो है पेटीएम से कर देता हूं, तो पेटीएम पे जस्ट क्लिक करूंगा, उसके बाद जस्ट कंटिन्यू पे क्लिक कर दूंगा। अब उस पर मैं जैसे ही क्लिक करता हूं मेरा जो है यहां से डायरेक्ट पेटीएम ऐप ओपन हो जाएगा और मुझे यहां से पे करने का ऑप्शन भी मिल जाएगा। अब मुझे यहां से पेमेंट करने के लिए पे वाले ऑप्शन पे जस्ट क्लिक कर देना होगा। उसके बाद यहां पे अपना यूपीआई पिन में एंटर कर देता हूं। उसके बाद आप लोग देख सकते हो मेरा जो ऑर्डर था वो सक्सेसफुली पेड हो चुका है दोस्तों। अब आप लोग देख सकते हो कि भारत पे से जो ट्रांजैक्शन था वो भी सक्सेसफुल हो चुका है दोस्तों। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने जो है यहाँ से Bank account में ट्रांसफर करना बता दिया। अब मैं आपको दूसरे ऑप्शन से ट्रांसफर करना बता देता हूं जो कि है यूपीआई। तो दोस्तों यूपीआई से ट्रांसफर करने के लिए आपको कुछ नहीं करना, बस यूपीआई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब उस पर आप जैसे ही क्लिक करते हो उसके बाद आपको यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन मिल जाता है इंटर UPI ID. यहाँ पे आपको UPI ID डालनी होगी जिसकी भी UPI ID पे आपको मनी ट्रांसफर करना हो। उसके बाद आपको राइट साइड में एक छोटा सा स्कैन का ऑप्शन मिल जाएगा जहां से आप स्कैन भी कर सकते हो किसी का क्यूआर कोड। उसके बाद आप उस पर पैसे बहुत ही आसानी से ट्रांसफर कर पाओगे। तो मैं जो है आपको UPI ID पे भेजना बता देता हूं। मैं यहाँ पे UPI ID फिल कर देता हूं। उसके बाद आपको रिसीवर मोबाइल नंबर डालना होगा दोस्तों, जिसके अकाउंट में आप पैसा ट्रांसफर कर रहे हो उसका नंबर आप यहाँ पे फिल कर दीजिएगा। नंबर फिल करने के बाद नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा प्रोसीड का, आप इस पर जस्ट क्लिक कर देंगे। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे सेम प्रोसेस आपको मिलेगा। यहाँ पे आपको इंटर अमाउंट का ऑप्शन मिल जाएगा, वहां पे अमाउंट डाल दीजिएगा। नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा एड ए मैसेज, जो कि ऑप्शनल है, आपको डालना हो डाल सकते हो, अदरवाइज आप इसको ब्लैंक भी छोड़ सकते हो। उसके बाद ये डालने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन सेंड मनी का मिल जाएगा, उस पर क्लिक कर देंगे। उस पर आप जैसे ही क्लिक करते हो उसके बाद फिर से आपको ये ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा सेलेक्ट पेमेंट मेथड का। यहाँ से आपको जहां से भी पेमेंट करना हो वो ऐप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। ऐप पे सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाता है कंटिन्यू का, आप इस पर जस्ट क्लिक कर देंगे तो ये डायरेक्ट आपका ऐप ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से आपको पेमेंट कर देनी होगी, यहाँ से आप पेमेंट कर दीजिएगा। आप लोग देख सकते हो पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। और गाइज आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि भारत पे से भी ट्रांजैक्शन जो है वो सक्सेसफुल हो चुका है। तो दोस्तों UPI ID से भी मैंने आपको भेजना बता दिया। अब मैं आपको बता देता हूं मोबाइल नंबर से आपको कैसे ट्रांसफर करना है। तो मोबाइल नंबर से ट्रांसफर करने के लिए कुछ नहीं करना, आपको जस्ट मोबाइल नंबर पे क्लिक कर देना है। मोबाइल पे आप जैसे ही क्लिक करते हो उसके बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल देना होगा। उसके बाद प्रोसीड पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको सेम प्रोसेस इंटर अमाउंट का ऑप्शन मिलेगा, ऐड मैसेज का ऑप्शन मिलेगा, सेम प्रोसेस आपको वही वाला अप्लाई कर लेना है। उसके बाद आप बहुत ही आसानी से मनी ट्रांसफर कर पाओगे मोबाइल नंबर पे भी। तो दोस्तों आज की इस video में मैंने आपको बता दिया कि आप BharatPe merchant app से मनी ट्रांसफर कैसे कर सकते हो किसी के Bank account में, UPI ID पे, मोबाइल नंबर पे। मैंने आपको तीनों तरीके बता दिए। I hope आज की इस video में आपको काफी नॉलेज मिली होगी। अगर आपको ये video थोड़ी भी पसंद आई हो तो video को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे interesting Videos आपको इस चैनल पे मिलते रहते हैं। फिलहाल आज की इस video में इतना ही, मिलते हैं अगली video में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव you all.